Everyone, welcome to my YouTube channel. और आज हम डिस्कस करेंगे Aadhunik bharat ka etihaas, modern history of India. और UPSSSC आयोग के द्वारा अब तक जो भी एग्ज़ाम हुए हैं और उनमें आधुनिक भारत के इतिहास से जो भी क्वेश्चंस आए हैं हम उन सब का संकलन यहाँ लेकर आए हैं, ताकि जो वीडियो का आने वाला एग्ज़ाम है आपका उसके लिए ये काफ़ी हेल्पफुल होगी। तो जितने भी क्वेश्चंस थे उन सबको हम देखेंगे आज यहाँ, और एक्स्ट्रा क्वेश्चन से अलग भी जो हमें एक्स्ट्रा पॉइंट लगे हैं Modern history में वो भी हम आपके रिवीजन कराएंगे। चलिए तो शुरू कर लेते हैं आज की क्लास। सबसे पहला है क्वेश्चन, इंटरपोलर कौन थे? इंटरपोलर किसको कहा जाता था? तो ये एशिया में मुक्त व्यापार करने वाले अंग्रेज़ व्यापारी थे। क्वेश्चन सिंपल ऐसे भी पूछ सकते हैं, इंटरपोलर कौन थे, और 3-4 ऑप्शन दे देंगे आपको, तो पता होना चाहिए ये एशिया में मुक्त व्यापार करने वाले अंग्रेज़ व्यापारी थे। नेक्स्ट है, किन चीज़ों का निर्यात ईस्ट इंडिया कंपनी भारत से करती थी? तो ये थी कपड़ा, नील, कच्चा रेशम और सूती वस्त्र। ठीक है, इन सब का इन सब का निर्यात करती थी ईस्ट इंडिया कंपनी भारत से। नेक्स्ट है, बीजापुर के शासक से गोवा को छीनने वाला पहला यूरोपियन कौन था? तो ये था अल्बुकर्क। कौन सा बंदरगाह काली मिर्च निर्यात के लिए प्रसिद्ध था? तो ये था कालीकट, केरला में। ठीक है, ये मिर्च के निर्यात के लिए बहुत फेमस था। भारत के पश्चिमी तट के किस स्थान पर इंग्लिश फैक्ट्री थी? पश्चिमी तट की बात हो रही है तो ये थी तल्लीचेरी। तल्लीचेरी आंध्र प्रदेश में है। तो यहाँ पे क्या थी? इंग्लिश फैक्ट्री थी। भारत आने वाले पहले अंग्रेजी जहाज़ का क्या नाम था? इसका नाम था रेड ड्रैगन। वह अंग्रेज यात्री जो तुर्की और फारसी भाषा का विद्वान था, दोनों भाषाओं का विद्वान था ये, तो ये था कैप्टन हॉकिंस। और ये 1608 में भारत आया था। अभी पीसीएस में इससे क्वेश्चन पूछा गया था कि संधि के द्वारा फ्रांसीसियों ने मद्रास अंग्रेजों को वापस लौटा दिया था। तो कौन सी संधि थी? तो ये थी एक्स ला शेपल। ये एक्स ला सेपल की संधि थी और इसके द्वारा फ्रांसीसियों ने मद्रास अंग्रेजों को लौटा दिया था। निशान किसे कहा जाता था? निशान क्या था ये? तो ये अंग्रेजों को बंगाल, बिहार, उड़ीसा में मुक्त व्यापार का एक आज्ञा पत्र था, उसको बोलते थे निशान। किस पुर्तगाली गवर्नर ने सती प्रथा को प्रतिबंधित कर दिया था? कौन सा गवर्नर था वो? ये था अल्फांसो डी अल्बुकर्क। इसने सती प्रथा को प्रतिबंधित कर दिया था। भारत में सहायक संधि की अवधारणा का प्रतिपादन सर्वप्रथम किसने दिया था? तो ये थे डुप्ले। डुप्ले ने सबसे पहले सहायक संधि की अवधारणा यहाँ प्रतिपादित की थी। मसूलीपट्टनम में अंग्रेजी कारखाने की शुरुआत की स्थापना कब हुई थी? अंग्रेजी कारखाना मसूलीपट्टनम में कब लगा था? तो ये लगा था 1611 में। और डचों की बात करें, ये तो बात हो रही है ब्रिटिश की, और अगर डचों की बात करें तो डचों ने अपना पहला कारखाना मसूलीपट्टनम में कब लगाया था? इन्होंने लगाया था 1605 में। ठीक है, डच की बात करेंगे तो 1605 है और ब्रिटिश अंग्रेज़ों की बात करेंगे तो 1611 है। अंग्रेज़ों को फोर्ट विलियम, ये फोर्ट विलियम कहाँ स्थित था? फोर्ट विलियम तो ये था कलकत्ता के अंदर। अल्फांसो डी अल्बुकर्क की मज़ार कहाँ अवस्थित है? तो ये है गोवा के अंदर। दक्षिण पूर्वी तट पर पुर्तगालियों की एकमात्र बस्ती कौन सी थी? दक्षिण पूर्वी तट की बात हो रही है तो ये थी सेंट टोमे, यहाँ पे पुर्तगालियों की एकमात्र बस्ती थी। डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी पहली फैक्ट्री ट्राम्बेकर तमिलनाडु में कब स्थापित की थी? तो ये थी 1620 में स्थापित करी थी डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने। फिजियोक्रेट कौन थे? ये मुक्त व्यापार करने के पक्षधर थे। जो मुक्त व्यापार करने के पक्षधर थे उनको फिजियोक्रेट बोलते थे। किस पुर्तगाली गवर्नर ने शांत जल की नीति लागू की थी? तो शांत जल की नीति लागू करने वाला कौन था? अल्मीडा। वांडीवास का युद्ध किसके बीच हुआ था? वांडीवास का युद्ध हुआ था 1760 में और किस किस के बीच हुआ था? ये ब्रिटिश और फ्रेंच के बीच में हुआ था। और इसका क्या परिणाम हुआ था? इसमें ब्रिटिशर्स जो थे वे जीत गए थे, अंग्रेज। 1746 से 1761 के बीच हुए तीनों आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध के समय फ्रांस का सम्राट कौन था? कौन रहा? लुई 15वां। जिस टाइम आंग्ल और फ्रांसीसी युद्ध हुए हैं तीनों, तो उस टाइम पे लुई 15वां जो था फ्रांस का सम्राट था। भारत आने वाला पहला अंग्रेज कौन था? तो पहला अंग्रेज था जॉन मिल्डेन हॉल। डचों ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी कहाँ स्थापित की थी? कहाँ? मसूलीपट्टनम में। कब? 1605 में। मुगल भारत में अंग्रेजी व्यापार की सबसे प्रमुख वस्तु क्या थी? तो ये थी सूती वस्त्र। ठीक है, जब मुगल भारत में थे उस टाइम पे अंग्रेजी व्यापार सबसे ज़्यादा <clears throat> अंग्रेजी व्यापार किस वस्तु का होता था? तो वो था सूती वस्त्र का। भारत के साथ व्यापार के लिए सर्वप्रथम संयुक्त पूंजी कंपनी किन लोगों ने आरंभ की थी? तो ये थे डचों ने आरंभ की थी। गोलकुंडा के सुल्तान द्वारा अंग्रेजों को सुनहरा फरमान कब प्रदान किया गया? ये आया था 1632 में। पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार कर लिया था? तो इन्होंने 1510 में गोवा को अपना कब्जा कर लिया था गोवा पे। हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के लिए किसने अड्डा बनाया था? ये थे पुर्तगाली।
पुर्तगालियों ने ही हुगली को अपना लूटपाट का अड्डा बना लिया था। कर्नाटक युद्ध किन किन के बीच लड़ा गया था? तो ये कर्नाटक का युद्ध हुआ था अंग्रेजों के और फ्रांसीसियों के बीच में। ठीक है। अंग्रेजों ने मद्रास का पट्टा कहाँ के शासक से प्राप्त किया था? तो ये लिया था इन्होंने चंद्रगिरी के शासक से। मद्रास को, जितना भी मद्रास था, ये आपका तमिलनाडु चेन्नई वाला इलाका है ना, तो ये कहाँ से लिया था? चंद्रगिरी से। जेम्स प्रथम का राजदूत जो 1615 में जहांगीर के दरबार में आया था, कौन था वो? सर टॉमस रो। ठीक है भाई, ये सर टॉमस रो जो था ये जहांगीर के दरबार में 1615 में आया था और किसका राजदूत था? जेम्स प्रथम का। फ्रांसीसियों का प्रभुत्व भारत में किस युद्ध के पश्चात समाप्त हो गया था? तो ये था वांडीवास का युद्ध। ठीक है, 1760 में हुआ था ये, और इस युद्ध के बाद फ्रांसीसियों का प्रभुत्व बिल्कुल ख़त्म हो गया था इंडिया के अंदर। नेक्स्ट है, पुर्तगाली उपनिवेश का पहला वायसराय भारत में कौन हुआ था? तो ये था डी अल्मीडा, पहला वायसराय था ये पुर्तगाली उपनिवेश का भारत के अंदर। भारत में फ्रांसीसियों ने अपना सबसे पहला कारखाना कहाँ लगाया था? तो ये लगाया था सूरत में। ठीक है, फ्रांसीसियों का पूछा है, फ्रांसीसियों ने सूरत में अपना पहला कारखाना लगाया था। पुर्तगालियों के विरुद्ध शाहजहां ने किस नगर को घेराव किया था, किस नगर का घेरा किया था, घेराव कर लिया था? तो ये था हुगली का। किस ब्रिटिश जनरल ने हैदर अली को पोर्टो नोवा के युद्ध में हरा दिया था? तो ये था सर आयर कूट ने। सर आयर कूट ने हरा दिया था हैदर अली को पोर्टो नोवा के युद्ध में। भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक कौन था? तो ये था अल्बुकर्क। ठीक है, पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक की अगर बात करें तो ये था अल्बुकर्क। भारत में डचों की व्यापारिक पराजय का कारण क्या था? क्यों हार गए थे डच यहाँ पे? तो ये था कमजोर समुद्री शक्ति, उनके पास मजबूत समुद्री शक्ति नहीं थी। किन यूरोपियों ने भारत में सर्वप्रथम सामुद्रिक व्यापारिक केंद्र स्थापित किए थे? तो ये सबसे पहले पुर्तगालियों ने ही शुरू किए थे। फिर फ्रांसीसी सहायता से 1765 में एक आधुनिक शास्त्रागार की स्थापना कहाँ की गई थी? तो ये हुई थी डिंडीगुल में। ठीक है, किसकी सहायता से? फ्रांसीसियों की सहायता से। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना का अधिकार पत्र किसने प्रदान किया था? ये थी महारानी एलिजाबेथ ने। कलकत्ता का संस्थापक कौन था? ये थे जॉब चार्नोक, ये कलकत्ता के संस्थापक थे।
किस गवर्नर के कार्यकाल में ईस्ट इंडिया कंपनी को शहंशाह शाह आलम द्वारा बंगाल, बिहार और उड़ीसा में दीवानी अधिकार दे दिए गए थे? तो ये कौन था? लॉर्ड क्लाइव के कार्यकाल में। ठीक है, क्लाइव के कार्यकाल में ही ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल का, बिहार और उड़ीसा का, इन सबके दीवानी अधिकार प्राप्त हो गए थे। भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक कौन था? वारेन हेस्टिंग्स। ठीक है, पुर्तगालियों की बात करें तो अल्बुकर्क था, ब्रिटिश की बात करें तो वारेन हेस्टिंग्स था। किसे स्वर्ग से उत्पन्न सेनानायक कहा गया है? तो ये था रॉबर्ट क्लाइव। रॉबर्ट क्लाइव को स्वर्ग से उत्पन्न सेनानायक बताया गया है। नेक्स्ट है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बम्बई किससे लिया था? तो ये इसको पुर्तगालियों से मिला था, है ना, दहेज में मिला था ना। किसने इंग्लैंड के चार्ल्स द्वितीय को कैथरीन ब्रेगेंजा से विवाह में मुंबई दहेज में दिया था? ठीक है, अब पता चल गया, कैथरीन ब्रेगेंजा से विवाह में मुंबई दहेज में मिला था किसको? चार्ल्स द्वितीय को। और ये किसने दिया था इनको? पुर्तगालियों ने दिया था। किस मुगल सम्राट के काल में इंग्लिश ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में सर्वप्रथम कारखाना स्थापित किया था? तो ये किया था जहांगीर। ठीक है, जहांगीर के शासनकाल में ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना सबसे पहला कारखाना स्थापित किया था। डुप्ले को नवाब खान की उपाधि किसने दी थी? तो ये दी थी आलमगीर ने। ईस्ट इंडिया कंपनी के किस अंग्रेज गवर्नर को औरंगजेब द्वारा भारत से निष्कासित कर दिया गया था? तो ये था सर जॉन चाइल्ड को। बंगाल ने कौन सा कारखाना डचों ने स्थापित किया था? बंगाल के अंदर, बंगाल में डचों का कौन सा कारखाना था? तो ये था चिनसुरा। ठीक है, फिर है पुर्तगालियों ने भारत में किस स्थान पर पहली फैक्ट्री का निर्माण किया था? तो पुर्तगालियों की पहली फैक्ट्री की बात करें तो ये इन्होंने लगाई थी कोचीन के अंदर। मद्रास की स्थापना किसने करी थी? तो ये की थी फ्रांसिस डे ने। किस ब्रिटिश कंपनी को भारत में व्यापार करने का पहला अधिकार पत्र प्राप्त हुआ था? तो ये लिवेंट कंपनी थी। सबसे पहले लिवेंट कंपनी को ही भारत में व्यापार करने का अधिकार पत्र प्राप्त हुआ था। फिर है ये समुद्री यात्री हैं और किस किस कंट्री से आए थे ये भी देखते हैं। वास्को डी गामा कहाँ से आया था? पुर्तगाल से आया था ये। क्रिस्टोफर कोलंबस ये स्पेन से था। कैप्टन कुक ग्रेट ब्रिटेन से आया था और तस्मान जो था ये हॉलैंड से आया था। ये सारे समुद्री यात्री थे और ये इनके कंट्री के नाम हैं, ये भी ध्यान रखने हैं क्योंकि ये सब इम्पोर्टेंट हैं। ठीक है भाई, क्योंकि पहला यूरोपीय यात्री था ये वास्को डी गामा भारत आने वाला। क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जा सकता है कि प्रथम यूरोपीय यात्री, भारत आने वाला पहला यूरोपीय यात्री की बात करें तो ये भी कौन था? वास्को डी गामा था। ठीक है भाई।
अब देखो आगे नीचे आगे क्वेश्चन, भारत आने वाला पहला यूरोपीय यात्री था Vasco da Gama. Fort William Kolkata का पहला प्रशासक कौन था? तो ये कौन था? चार्ल्स आयर। ये फोर्ट विलियम जो कॉलेज था उसका पहला प्रशासक था ये। भारत आने वाला पहला ब्रिटिश नागरिक कौन था? तो ये था जॉन मिल्डेन हॉल, भारत आने वाला पहला अंग्रेज या ब्रिटिश नागरिक। अकबर के दरबार में पहुंचने वाला पहला शिष्टमंडल और उसका अध्यक्ष कौन था? पहले शिष्टमंडल का अध्यक्ष था फादर मानसरेट। ठीक है, ये अकबर के दरबार में पहुंचने वाला पहला शिष्टमंडल का अध्यक्ष था। एडवर्ड स्टीफेंसन विलियम हैमिल्टन, ये कौन था भाई? तो ये एक अंग्रेज सर्जन था और इसकी सर्जरी से प्रसन्न होकर फर्रुख सियर ने 1717 में एक शाही फरमान जारी कर दिया था। फर्रुख सियर का शाही फरमान तो बहुत पॉपुलर है, तो वो इसने एडवर्ड स्टीफेंसन की सर्जरी से प्रसन्न होकर ही दिया था। भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक कौन था? तो ये अल्फांसो डी अल्बुकर्क था। भारत में पहला पुर्तगाली गवर्नर कौन था? तो ये था फ्रांसिस्को डी अल्बुकर्क। ठीक है भाई, पहले पुर्तगाली गवर्नर की बात करें तो फ्रांसिस्को डी अल्बुकर्क था। अब कर्नाटक युद्ध देख लेते हैं। तीन कर्नाटक युद्ध हुए थे, ठीक है, तीनों कर्नाटक युद्ध देखते हैं कब हुए थे और क्या रीज़न रहा है उनका, क्या परिणाम हुआ है, सारी हम उसके बारे में जानकारी देखेंगे। तो पहला कर्नाटक युद्ध हुआ था, इसको सेंट थोमे का युद्ध भी बोलते हैं, पहले कर्नाटक युद्ध को। ठीक है, इसका सेकंड नाम भी ध्यान रखना है। कब हुआ था ये, काल टाइम था इसका 1740 से 1748 तक हुआ था। कारण क्या रहा है? ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार को लेकर ये युद्ध हुआ था, पहला कर्नाटक युद्ध। कौन सी संधि हुई थी भाई? तो एक्सला शापेल की संधि हुई थी 1748 में और इस संधि के द्वारा ये युद्ध समाप्त हुआ था। अब देखो ये संधि जो है, कौन से युद्ध में कौन सी संधि हुई है उसका सन, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, और युद्ध किस किस के बीच में हुआ है, कहाँ हुआ है, क्यों हुआ है, ये मेन फैक्ट है। परिणाम क्या हुआ है युद्ध का? युद्ध तो पता है, कर्नाटक का युद्ध फ्रांसीसियों के और अंग्रेजों के बीच में हुए थे। तीनों कर्नाटक युद्ध फ्रांसीसियों और अंग्रेजों के बीच में ही लड़ा गया था। परिणाम क्या हुआ था? ना तो इसमें फ्रांसीसियों को लाभ हुआ था और ना ही अंग्रेजों को। इस युद्ध ने भारतीय राजाओं की कमजोरियां उजागर कर दी थी, ये इसका परिणाम हुआ था। सेकंड कर्नाटक युद्ध की बात करें तो इसको अंबर का युद्ध कहा जाता है और इसका टाइम पीरियड क्या रहा है? 1751 से 1755 तक ये युद्ध हुआ था। कारण क्या था? हैदराबाद और कर्नाटक का आंतरिक विवाद। ठीक है, हैदराबाद और कर्नाटक का आंतरिक विवाद इसका कारण रहा है। संधि कौन सी हुई थी दूसरे कर्नाटक के दूसरे युद्ध में? तो ये हुई थी पांडिचेरी की संधि 1755 में।
इसके द्वारा ये दूसरा कर्नाटक युद्ध समाप्त हुआ था। क्या परिणाम रहा इसका? अनिर्णायक रहा ये। और इसमें दक्षिणी भारत में फ्रांसीसी तथा अंग्रेजों की शक्ति कम हुई। अंग्रेजों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप न करने का वादा किया गया दूसरे कर्नाटक युद्ध के अंदर। अब वह तीसरा कर्नाटक युद्ध, ये वांडीवास का युद्ध भी कहा जाता है इसको, और ये हुआ था 1756 से 1763 तक। कारण क्या रहा है? सप्तवर्षीय युद्ध से प्रभावित था ये। संधि पेरी संधि के द्वारा समाप्त हुआ ये। परिणाम हुआ है वांडीवास का युद्ध। अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों को निर्णायक रूप से हरा दिया था। इस युद्ध के बाद जो वांडीवास का युद्ध हुआ है 1760 में, इस युद्ध के बाद फ्रांसीसियों का भारत से पूरी तरह से प्रभुत्व समाप्त हो गया था। ठीक है, ये बिल्कुल निर्णायक युद्ध रहा था। अब ये तो क्वेश्चन थे जो यूरोपियों का यहाँ आगमन हुआ था इंडिया के अंदर, उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस जो अब तक एग्जाम में पूछे गए हैं। अब क्वेश्चन देखेंगे हम मुगल साम्राज्य के पतन से संबंधित। ठीक है, क्योंकि मुगल साम्राज्य वो तो आ जाता है मीडिवल हिस्ट्री के अंदर, लेकिन हम उसके जो लास्ट का जो औरंगजेब की डेथ हो गई थी 1707 में, उसके बाद कौन कौन शासक आए हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चंस की हम बात करेंगे। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है, औरंगजेब की मृत्यु के उपरांत कौन सा पुत्र सिंहासनारूढ़ हुआ था? तो ये था मुअज्जम। ठीक है, औरंगजेब की मृत्यु हो गई थी 1707 में और इसके बाद उसका जो बेटा था मुअज्जम वो गद्दी पे बैठा था। औरंगजेब की मृत्यु कब हुई थी? तो ये हुई थी 1707 ईस्वी में। मुगल साम्राज्य के पतन का प्रमुख कारण क्या था? तो ये था अयोग्य उत्तराधिकारी। योग्य उत्तराधिकारी नहीं थे, इसलिए मुगल साम्राज्य का पतन होना स्टार्ट हो गया था। किसके मतानुसार मुगल साम्राज्य के पतन का मुख्य कारण सैनिक अदक्षता थी? तो ये विलियम आर्विन ने कहा है कि मुगल साम्राज्य के पास सैनिक अच्छे नहीं थे, है ना, मतलब दक्ष नहीं थे, कुशल नहीं थे, इसलिए उनका पतन हो गया है। जजाऊ का युद्ध जो है ये किस किस के बीच हुआ था? तो ये हुआ था मुअज्जम के और आजम के बीच में। किसने बहादुर शाह प्रथम के नाम से स्वयं को बादशाह घोषित कर दिया था? शाह आलम प्रथम ने बहादुर शाह के नाम से अपने आप को बादशाह घोषित कर दिया था। हिजड़ों के सरदार जावेद खान को नवाब बहादुर की उपाधि किसने प्रदान की थी? तो ये थी अहमद शाह ने। किस मुगल बादशाह का नाम जफर था? जफर किसको कहा जाता था? तो ये था शाह आलम द्वितीय, और इसको ही अली गौहर भी बोलते थे, इसका दूसरा नाम अली गौहर भी था। जयसिंह को मिर्जा राजा की उपाधि किसने दी थी? ये था जहानदार शाह। जहानदार शाह ने जयसिंह को मिर्जा राजा की उपाधि दी थी। नादिर शाह ने किस मुगल शासन के शासनकाल में आक्रमण किया था? तो ये किया था इसने मोहम्मद शाह के शासनकाल में। राजा जयसिंह को सवाई की उपाधि किस मुगल शासक ने प्रदान की थी? फर्रुख सियर ने राजा जयसिंह को सवाई की उपाधि दी थी। किस मुगल शासक का शासनकाल सबसे कम था? सबसे कम रहा है रफ़ी उद दर्जात का।
राजा राममोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? तो ये थे अकबर द्वितीय, इन्होंने इसको राजा की उपाधि दी थी। किस मुगल शासक के समय में लाल कुंवरी नामक गणिका अति प्रभावशाली थी? तो ये जहानदार शाह के शासनकाल में थी। भारतीय इतिहास में किंग मेकर के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो ये हुसैन अली थे और अब्दुल्ला खान, इन दोनों को किंग मेकर कहा जाता है। नादिर साहब का दिल्ली पर कब आक्रमण हुआ था? कब करा था इसने? 20 मार्च 1739 को नादिर शाह ने दिल्ली पर आक्रमण कर दिया था। नादिर शाह मोहम्मद शाह के मध्य समझौता कराने में किसने प्रमुख भूमिका अदा की थी? तो ये था निज़ामुल मुल्क। ठीक है, नादिर शाह के और मोहम्मद शाह के बीच निज़ामुल मुल्क ने समझौता कराया था। नादिर शाह के आक्रमण के समय मुगल सेना का मीर बख्शी कौन था? तो ये था खाने दौरान। ठीक है, जिस टाइम पे नादिर शाह ने मुगल सेना पे आक्रमण किया था तो उस टाइम की पे बात करें अगर कि मीर बख्शी कौन था, तो ये था खाने दौरान। करनाल के युद्ध में खाने दौरान के मारे जाने के पश्चात मोहम्मद शाह ने किसे मीर बख्शी बनाया? तो फिर बना था निज़ामुल मुल्क। ठीक है, अहमद शाह अब्दाली के भारत पर आक्रमण के समय मुगल शासक कौन था? तो उस टाइम था मुगल शासक मोहम्मद शाह, जिस टाइम पे अहमद शाह अब्दाली ने भारत पर आक्रमण किया था। और अहमद शाह अब्दाली ने कितनी बार आक्रमण किया था भारत पे? तो ये किया था इसने 7 बार। पानीपत के तीसरे युद्ध के समय मुगल सम्राट कौन था? शाह आलम द्वितीय था। पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ था? और 1761 में। बक्सर का युद्ध हुआ था 1764 में और उस टाइम पे मुगल शासक कौन था? उस टाइम भी शाह आलम द्वितीय था। अहमद शाह अब्दाली के भारत पर आक्रमण का क्या उद्देश्य रहा है? तो इनका उद्देश्य था धन को लूटना। ठीक है, करनाल का युद्ध कब हुआ था? करनाल के युद्ध की हमने अभी बात करी थी, तो ये हुआ था 24 फरवरी 1739 को। ठीक है, ईरान के नेपोलियन की उपमा किसे दी गई है? नादिर शाह को कहा गया था ईरान का नेपोलियन। बहादुर शाह के दरबार में एक डच प्रतिनिधि शिष्टमंडल जोशुआ कैटेलार के नेतृत्व में आया था। कब? 1711 में। ठीक है, बहादुर शाह के दरबार में आया था ये जोशुआ कैटेलार, और ये एक डच प्रतिनिधि शिष्टमंडल था। किसके समय में 1716 में बंदा बहादुर शाह को दिल्ली में फांसी दे दी गई थी? तो ये था फर्रुख सियर के समय में। ठीक है, सारे क्वेश्चन भाई ये UPSSSC के एग्जाम में पूछे गए हैं, तभी यहाँ आपके लिए हम लेके आए हैं ताकि आपका वीडियो के एग्जाम से पहले रिवीजन हो जाए। किसके समय में अंग्रेज़ों ने दिल्ली पर अधिकार कर लिया था? तो ये था शाह आलम द्वितीय, इसके समय में अंग्रेज़ों ने दिल्ली पर अधिकार कर लिया था। किस मुगल सम्राट के बारे में ओवन सिडनी ने कहा है कि वह अंतिम मुगल बादशाह था जिसके संबंध में कुछ अच्छे शब्द कहे जा सकते हैं? तो ये था जहानदार शाह। ठीक है, अंतिम मुगल बादशाह था जहानदार शाह, और सिडनी ने क्या कहा है कि उसके बारे में कुछ अच्छे शब्द कहे जा सकते हैं। मुंतखब उल लुबाव रचना किस मध्यकालीन लेखक की है? ये पुस्तक का नाम है और ये किसने लिखी है? खफ़ी खान ने। मुंतखब उल लुबाव, ठीक है, रचना है ये रचना नहीं है, ये रचना का नाम है।
Fall of the Mughal empire ये किसकी पुस्तक है? तो ये लिखी थी लेन पूल ने। फर्रुखसियर के द्वारा जारी शाही फरमान से किसने सहूलियत पाई थी? तो बंगाल में अंग्रेजी व्यापार में सहूलियत मिली थी। ठीक है, जो फर्रुखसियर ने 1717 में फरमान जारी किया था उससे जो अंग्रेज़ थे उनको बंगाल में व्यापार करने की सुविधा मिल गई थी। मुगल बादशाह शाह आलमगीर द्वितीय के समय पंजाब में एक सूबेदार महिला थी और इसका क्या नाम था? इसका नाम था मुल्तानी बेगम। ठीक है, मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल बादशाह को वजार गाजीउद्दीन ने दिल्ली में दाखिल नहीं होने दिया था। कौन था ये? शाह आलम द्वितीय था। ठीक है, ये मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल बादशाह था शाह आलम द्वितीय। भारत का आखिरी मुगल सम्राट कौन था? तो ये था बहादुर शाह जफर, आखिरी मुगल सम्राट था ये। किसके शासनकाल में हिजड़ों और महिलाओं के एक वर्ग का प्रभुत्व था? तो ये था मोहम्मद शाह के। ये कहीं कहीं पे ना टाइपिंग करते टाइम मिस्टेक हो गई है वर्ड बनाने के लिए, नेक्स्ट टाइम ध्यान रखेंगे, सॉरी फॉर this. अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह था और उसके पिता का क्या नाम था? तो पिता का नाम था इसका अकबर शाह द्वितीय। ठीक है, किसने दिल्ली में खगोलीय वैधशाला जंतर मंतर का निर्माण करवाया था? तो ये थे जयसिंह। जयसिंह द्वितीय ने जंतर मंतर का निर्माण करवाया था। कहाँ पे? दिल्ली के अंदर। किस शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान की थी? तो किसने दी थी ये? शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान कर दी थी। नेक्स्ट है 1773 में जीज मोहम्मद शाही पुस्तक जो नक्षत्रों संबंधी ज्ञान से संबंधित है, किसने लिखी थी ये? ये लिखी थी जयपुर के सवाई जयसिंह ने। कौन सी पुस्तक है? मोहम्मद शाही। जीज मोहम्मद शाही किसकी पुस्तक है ये? जयपुर के सवाई जयसिंह की। ठीक है, इन्हें सवाई जयसिंह की तो उपाधि मिली थी। अवध का पहला नवाब कौन था? तो ये था शहादत खान। किस मुगल सम्राट ने अंग्रेजों को बंगाल में शुल्क मुक्त व्यापार की सुविधा प्रदान की थी? ठीक है, कोई भी शुल्क नहीं लगेगा, फ्री व्यापार की सुविधा दे दी थी फर्रुख सियर ने 1717 में अपने शाही फरमान में। हैदराबाद के स्वतंत्र राज्य का संस्थापक कौन था? तो ये था चिनकिलिच खान। औरंगजेब की 1707 में मृत्यु होने के बाद सत्ता किसने संभाल ली थी? फिर आया था बहादुर शाह प्रथम। कौन सा मुगल बादशाह रंगीला के नाम से जाना जाता है? तो मोहम्मद शाह को कहा जाता है रंगीला। फिर है जयपुर के राजा सवाई जयसिंह ने वैधशाला बनवाई थी। कहाँ बनवाई थी ये इसने? उज्जैन में बनवाई थी, वाराणसी में बनवाई थी, इलाहाबाद में बनवाई थी, मथुरा में भी बनवाई थी। ठीक है, तो यहाँ पे इन्होंने वैधशाला बनवाई थी। कौन रूहेला सरदार अहमद शाह अब्दाली का विश्वास पात्र था? ये था नवाब खान।
ये अहमद शाह अब्दाली का विश्वास पात्र था। अब देख लेते हैं जब 1707 में औरंगजेब की मृत्यु हो गई थी उसके बाद जो शासक आए हैं उनका क्रम देख लेते हैं और उनसे रिलेटेड एक दो पॉइंट जो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि क्रम से क्वेश्चन लगाने के लिए आ जाता है, क्रम वाइज ऑप्शन डाल देंगे कि क्रम से लगाओ या मैचिंग में भी आ सकता है। तो पहले आया था बहादुर शाह प्रथम, 1707 से 1712 तक ये शासक रहा है और उपाधि मिली थी इसको शाह ए बेखबर की, ठीक है। खफ़ी खान ने इसको ये उपाधि दी थी शाह बेखबर की, और गुरु गोविंद सिंह के समकालीन था बहादुर शाह प्रथम। जहानदार शाह 1712 से 1713 तक रहा ये, और इसको उपाधि मिली थी लंपट मूर्ख या लापरवाह की, ठीक है, जहानदार शाह को, और इसने इजारा व्यवस्था की शुरुआत की थी। इसके बाद में आया है फर्रुख सियर, 1713 से 1719 तक ये शासक रहा है और इसको उपाधि मिली थी घृणित कायर की और शाहिद ए मजलूम की, ठीक है। ये उपाधियाँ भी ध्यान रखनी है, ये मैच ऑफ the following में आ जाती हैं। इसने अंग्रेज़ों को 1717 में 3 फरमान जारी किए थे और इसे कंपनी का मैग्ना कार्टा कहा जाता है, जो फरमान इसने जारी किए थे उनको, और इसने बंदा बहादुर की हत्या करवा दी थी। इसके बाद में आया है मोहम्मद शाह रंगीला, 1719 से 1748 तक। निजामुल मुल्क की मदद से सैयद बंधुओं की हत्या करा दी थी इसने, और 1724 में निजाम उल मुल्क के द्वारा स्वतंत्र हैदराबाद राज्य की स्थापना की गई थी, ठीक है। ये भी ध्यान रखने किसने करी थी और कब करी थी हैदराबाद राज्य की स्थापना। इसके समय में फारस के शासक था नादिर शाह, उसने 1739 में दिल्ली पर आक्रमण कर दिया था। इसके बाद में आया है अहमद शाह बहादुर, 1748 से 58 तक ये शासक रहा है और इसका नाम था अजीजुद्दीन, और इसके काल में प्लासी का युद्ध हुआ था 1757 में, है ना। शाह आलम द्वितीय और अली गौहर, ये फिर ये रहा है। इसके बाद में अहमद शाह बहादुर के बाद में शाह आलम आया है, शाह आलम द्वितीय, और इसका दूसरा नाम था अली गौहर, और ये 1759 से 1806 तक शासक रहा है। और शाह आलम द्वितीय के शासनकाल में पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ है 1761 में, बक्सर का युद्ध हुआ है 1764 में, इलाहाबाद की संधि हुई है 1765 में। ये तीनों मेन है, ये शाह आलम द्वितीय के शासनकाल में हुए हैं। अकबर द्वितीय आया था 1806 से 1837 तक ये शासक रहा है और इसने राजा को राजा राम मोहन राय की उपाधि दी थी। इसके बाद में है बहादुर शाह द्वितीय, इनका नाम जफर था, जफर कहा जाता था इनको, अंतिम मुगल बादशाह था ये, और 1857 का विद्रोह बहादुर शाह द्वितीय के शासनकाल में हुआ था। इसके बाद आया था नादिर शाह। अब ये शासक नहीं है, ये तो बाहर से आया था जिसने भारत में आक्रमण किया था। नादिर शाह था, फारस से आया था ये, और इसने कब आक्रमण किया था भारत पे? 1748 से 1739, ठीक है, 1739 कहा जाता है। और इसका उद्देश्य क्या था? ये भारत में इसने जो आक्रमण किया था इसका उद्देश्य था धन को लूटना, मंदिरों को लूट के ले गया था ये सबको।
बहुत धन संपत्ति लूट के लेके गया था यहाँ से। करनाल का युद्ध हुआ था 1739 में और इसमें मुगलों की हार हो गई थी। इसके द्वारा तख्ते ताउस, कोहिनूर हीरा जो था उसको भी ये उठा के ले गया था, लूट लिया था इसने सब। फिर हुआ इसके बाद में अहमद शाह अब्दाली ने आक्रमण किया था 1748 से 1764 तक और इसे दुर्रे दुरानी मतलब युग का मोती कहा जाता है अहमद शाह अब्दाली को। ठीक है भाई, तो ये थे आज दो टॉपिक, एक हमने यूरोपीय आगमन जो था उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस का रिवीजन किया है और ये जो मुगलों का पतन हुआ है इससे रिलेटेड। आगे जो भी क्वेश्चन होंगे, जैसे जो नए नए राज्य आए थे, 1857 की क्रांति हुई थी, और भी जो अदर टॉपिक हैं हमारे, जितनी भी इम्पोर्टेंट बुक्स हैं, भारतीय अर्थव्यवस्था क्या रही है, मतलब उससे जो आगे के जो इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं वे हम कल की क्लास में डिस्कस करेंगे। ठीक है, आज इतना ही, कल मिलते हैं। Thank you so much watching this video.